नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का दिन का पहला मुकाबला जो कि सी डब्ल्यू आई प्रेसिडेंट 11 और इंग्लैंड के बीच में ये मैच खेला जाना है, ठीक है। दोनों टीमों के बारे में हर प्लेयर का स्टैट देखेंगे डीपली ढंग से, ताकि आपको भी मैं अच्छे ढंग से समझा पाऊँ और आप इस मैच को अच्छे तरह से क्लीन स्वीप करो, ठीक है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि कितना आपको करना है इन्वेस्टमेंट, यानी हाई करना है, लो करना है, मीडियम करना है, कैसा मैच रहने वाला है, सारा कुछ मैं बताऊंगा। कौन से मेंबर वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहे हैं आपको और कब ज्वाइन करना है, सारा कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस नहीं करोगे, एक एक चीज़ जो समझोगे, जो मैं बता रहा हूँ दोस्तों, उसे आप फॉलो करके चलोगे, ठीक है। तो यहाँ से चलो देखो, एक तो ये वीडियो आने वाला है, यहाँ पर टी टेन वगैरह फॉलो कर रहे हैं हम लोग, अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर्स हो तो आपको मालूम होगा। प्लस आईसीसी वोमेंस के जो ये वार्म अप मैचेस चल रहे हैं ना अभी, तो ये भी हम लोग फॉलो कर रहे हैं। प्लस ऑस्ट्रेलिया वोमेंस ओडीडी का भी मैचेज हम लोग फॉलो कर रहे हैं, और आज सीफील्ड शील्ड भी है, प्लस कल यार आपके लिए पाकिस्तान ओडीडी भी स्टार्ट हो रहा है। तो बहुत सारे मैचेज हैं जो हम लोग फॉलो करने वाले हैं, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करोगे और लास्ट तक वीडियो को देखोगे, समझोगे और उसके बाद अपना इन्वेस्टमेंट प्लान जो भी आपका है वो सेटअप करके चलोगे। देखो मुझे ये थोड़ा सा आ, मैं इसका स्टैट्स नहीं लिख पाया, बट कोई नहीं, मैं आपको उस लेवल से बता दूंगा कि आपको कोई इशू नहीं आएगा, because अभी बहुत ज़्यादा डिमांड होने लगने लगा कि इस पे वीडियो बनाओ, तो इसलिए मैं इस पे वीडियो बना रहा हूँ, तो थोड़ा देख करके चलोगे, ठीक है। श्रीलंका और यहाँ वेस्ट इंडीज़ 11 के बारे में अगर ये बताऊँगा तो ये मैच ड्रॉन हो गया था। अभी तक एक ही मैचेज खेली है वेस्ट इंडीज़ 11 की टीम ने, जो कि आप वेस्ट वेस्ट इंडीज़ प्रेसिडेंट करके जो भी कह लो इसे, तो उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहला बात है कि अगर आपको इस मैच को विन करना है या जो भी करना है तो आपको हमारे टेलीग्राम पे आना ही पड़ेगा, because अगर आप टेलीग्राम पे आते नहीं हो तो आपको कुछ फ़ायदा होने वाला है नहीं, ठीक है। तो टेलीग्राम से जल्दी से जाकर के जुड़ जाना, इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा भाई, तो जाओ जल्दी से ज्वाइन करो। और मतलब देखो, एक होता है कि अपने से टीम से आप खेलो, एक होता है एक्सपर्ट से खेलो, तो भाई कुछ तो फ़ायदा होगा ना भाई, मेरे टीम से खेलोगे या जो कुछ भी होगा, बाकी आपकी मर्जी, आपका खुद का पैसा है, आप जहाँ चाहो वहाँ इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हो। लेकिन मेरा ज़्यादा सजेशन रहेगा कि आप आओ हमारी टीम से खेलो, आपको खुद पता चल जाएगा यार कि क्या होने वाला है, ठीक है। तो देखो आ, मैं यहाँ से आपको स्टैट्स के बेसिस पे बताऊंगा। अभी देखो स्टैट्स तो मैटर करता ही करता है, हर फैंटेसी में स्टैट्स मैटर करता है और सारे फैंटेसी वाले भी, भी स्टैट्स के बेसिस पे बताते हैं, मैं भी स्टैट्स के बेसिस पे चलूँगा, बट लेकिन यार लॉजिक भी तो कुछ डिपेंड करता है ना बात। देखो लॉजिक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह रहता है, मैं अभी आपको बताऊंगा कि लॉजिक क्या काम करता है, और उसके बाद फिर चलेंगे हम लोग ड्रिलिन पे, चल के ड्रिलिन का टीम क्रिएट करेंगे। तो चलो स्टैट्स वगैरह पहले देख लेते हैं। श्रीलंका से इनका अभी हाल ही में मैच खेला गया था वेस्ट इंडीज़ की टीम ने, तो फर्स्टली यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं, मैच ड्रॉन हो गया था। सबसे पहले बात यहाँ देख लो आप, श्रीलंका की टीम पहले बैटिंग कर रही थी और यहाँ पर एक सौ बहत्तर रन का इन्होंने पारी खेला, फिर छप्पन रन का इन्होंने पारी खेला और दो सौ चौरानवे रन पर ऑल आउट कर दी थी यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ 11 की टीम ने। तो ये भी थोड़ा देख करके चलोगे। तो देखो यहाँ से अगर मैं बात करूँ वेस्ट इंडीज़ की तरफ से जो आपको स्कोर कौन से कर रहे हैं प्लेयर, तो यहाँ से साइन मोसले हैं छः रन, अड़सठ रन साई होप, तीस रन डैरेन ब्रेवो, संतावन रन काइल मेयर्स, शर्मा क्या नहीं, समारा ब्रुक्स उन्नीस रन, बारह रन सॉरी बावन रन, रोस्टन चेस, केविन हॉजे तेरह रन, <clears throat> जहमार हैमिल्टन चार रन। तो यहाँ से अगर देखोगे तो सबका सिंगल डिजिट में स्कोर है। बंदा कौन सा स्कोर कर रहा है वो है साई होप, जो कि आपको हर मैच में स्कोर करता हुआ दिखेगा। तीस रन यहाँ से डैरन ब्रेवो बना रहे हैं, संतावन रन यहाँ से काइल मेयर्स बना रहे हैं और बावन रन यहाँ से बना के चल रहे हैं रोस्टन चेस। तो ये थोड़ा आप देखोगे, नोटिस करोगे और उसके बाद अपना इन्वेस्टमेंट प्लान सेट करोगे। विकेट अगर बॉलिंग सेक्शन से अगर देखोगे तो यहाँ पर केमार रोज दो विकेट निकाल रहे हैं, तीन विकेट यहाँ से एंडरसन फिलिप को मिल रहा है, चार विकेट यहाँ से रोस्टन चेस को मिल रहा है। बंदा सात ओवर का ही बॉलिंग डाला था रोस्टन चेस, बट इसे चार विकेट मिला है भाई। तो ये आपके लिए थोड़ा सा अच्छे खासा चॉइसेस में रहेगा। एक विकेट इसे मिला है कियोन हार्डिंग को, जो कि आठ ओवर का बॉलिंग कर रहा था बंदा, ठीक है। तो ये सारा कुछ मैंने आपको समझा ही रखा है, बाकी आपकी मर्जी है, जैसे चाहो वैसे इन्वेस्टमेंट करो। उसके बाद फिर मैं हम लोग जो इनका सेकेंड इनिंग का स्कोर था उसमें थोड़ा देख लेते हैं। तो सेकंड इनिंग वो बैटिंग मिला ही नहीं। उसमें अगर देखोगे तो इनके बॉलर जो बॉलिंग किए थे वो इनके इस हिसाब से मतलब बॉलिंग वगैरह रहा था। तो यहाँ से मैंने आपको वेस्ट इंडीज़ इलेवन के सारे प्लेयर के बारे में डिटेल से बता दिया है कि आपको कौन कौन से प्लेयर जो परफॉर्मेंस हर मैच में करता है, जैसे काइल मेयर्स हो गए, डैरन ब्रेवो हो गए, साई होप हो गए, इनके तरफ से इंटरनेशनल है, इनको तो आप जानते ही होंगे। अगर आप हमारे रेगुलर व्यूवर्स हो, रेगुलर आप हमारे मैचेज कवर कर रहे हो तो आपको मालूम होगा इनके बारे में, ठीक है। तो Shai Hope, Darren Bravo, Kyle Mayers, Roston Chase, ये आपके लिए चारों ही बेस्ट पिक हैं। साइन मोसले हैं, इनको भी थोड़ा फोकस करके चल सकते हो अपनी टीम में। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ से सारा कुछ मैंने बता दिया दोस्तों। वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है, इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो फर्स्ट इंप्रेशन में आपको हमारी वीडियो मिल जाए। तो वेस्ट इंडीज़ के बारे में मैंने डिस्कस कर दिया। अब हम लोग चलेंगे इंग्लैंड इलेवन के बारे, बारे में डिस्कस करने, ताकि आपको समझ में आ जाए और अच्छे से। इंग्लैंड वुमेन के अगर बारे में बात करेंगे, सॉरी इंग्लैंड इलेवन, ठीक है, तो इनका भी टी ट्वेंटी का मैचेज मुकाबला भी खेल के आ रही है इनकी टीम। अगर इनके टीम से अगर देखोगे तो जेसन रॉय आपको खेलता हुआ दिख जाएगा, 115 रन का यहाँ पर पारी खेल रहा है। टॉम बेंटन बत्तीस रन का खेल रहा है, चालीस रन जेम्स विंस बना रहे हैं, मोइन अली एक रन, बाईस रन इयोन मॉर्गन। और यहाँ से देखो इनके टीम से इंग्लैंड की तरफ से जो भी खेलेगा ना भाई, आपको पता चल जाएगा कि कौन से वो प्लेयर रहने वाले हैं, क्योंकि जो भी खेलेगा वो इंटरनेशनल प्लेयर ही होने वाला है। और इन्हीं के प्लेयर्स टीम से हम लोग सात प्लेयर को लेकर के चलेंगे अपनी टीम में, ठीक है। उसके बाद यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो इनके बॉलिंग डिपार्टमेंट से अगर देखोगे तो विकेट किसे मिल रहा है, तो तीन विकेट यहाँ से टाइमन मिल्स को मिल रहा है, दो विकेट आदिल रशीद को मिल रहा है, एक विकेट लियाम डॉसन, एक विकेट यहाँ से रिस टॉपले और एक विकेट साकिब महमूद। तो ये सारे जो प्लेयर हैं इनको आपको समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से प्लेयर आपको हर मैच में विकेट निकालते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से तो इनका अभी तक का इनका एक ही मैचेस खेला गया था और वो भी इंग्लैंड इलेवन का। तो मैं अभी आपको ले चलता हूँ DREAM11 पे सीधा और वहाँ चल के हम लोग जल्दी से DREAM11 का टीम क्रिएट कर लेते हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो यहाँ पर भाई, ठीक है। तो आ जाते हैं हम लोग DREAM11 पे और यहाँ हम लोग देख लेते हैं कि किस प्लेयर को किस हिसाब से हम लोग को रोटेट करके चलना है।
तो यहाँ से देखो, यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से पहले मैं बात करूँ तो देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में तो बी फॉक्स खेलने के चांसेस कम है। डोरिच खेलेगा भी तो ग्रैंड लीग में रोटेट करो, डी थॉमस खेलेगा भी तो ग्रैंड लीग में रोटेट करो। अगर बंदा यहाँ से अगर जे बेस्टो खेल जाता है ना जॉनी बैट्सो, तो आपके लिए सबसे बेस्ट पिक यही रहने वाला है और इसी को आप लेकर के चलोगे अपनी टीम में। यहाँ से अगर मैं बात करूँ डी थॉमस को, तो डेविन थॉमस अगर ये नहीं खेलता है तो फिर आप डेविन थॉमस के साथ चले जाओगे आसानी से, because ये दोनों का तो मुझे कुछ खास स्टैट्स लगा नहीं है। बैटिंग सेक्शन पे भाई रूट भाई साहब अगर बंदा खेलेगा तो आपके लिए सबसे बेस्ट पिक है, खेलेगा ही। उसके बाद है यहाँ से जो सोलो आ, क्या बोलते हैं जोलो सोलो जानो, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो, बट मुझे कुछ खास नहीं लगा। सामने जो बॉलिंग अटैक है इंग्लैंड की वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो उसके हिसाब से तो ये मुझे नहीं लग रहा है कि चलेगा। जेड क्रॉली खेलेगा तो आपके टीम में कंफर्म पिक होने चाहिए। उसके बाद अगर यहाँ से मैं बोलूँ तो डी लॉरेंस है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है, तो इसे भी आप थोड़ा ट्राई करके चल सकते हो। बाकी यहाँ से कोई खेलेगा तो ग्रैंड लीग में ही रोटेट करोगे। एस मोसली को भी ग्रैंड लीग में रोटेट करोगे, ये भी आपको ओपनिंग करता है, बट आप ग्रैंड लीग में ही इसे रोटेट करो, बट मुझे नहीं लग रहा है कि ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस आपको करता हुआ दिखे इस मैच में। ऑलराउंडर सेक्शन पे Ben Stokes, Raymond Weaver, Christian Woakes, ये तीनों इंपॉर्टेंट आपके लिए पिक हैं। बाकी यहाँ से जो भी खेलेगा उसे हम लोग ट्राई कर लेंगे। देखो कौन सा इसमें से प्लेयर खेलने वाला है ना, सबसे बड़ा इशू ये रहने वाला है, ठीक है। तो जो भी प्लेयर खेलेगा उस हिसाब से मैं तो आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। इसीलिए बोल रहा हूँ कि टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नहीं जुड़ोगे तो फिर आपका सबसे बड़ा नुकसान हो जाएगा भाई, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन पे मार्कवुड मैं अभी के लिए लेकर के चल रहा हूँ। देखो जो सिलेक्शन है भाई उस हिसाब से मैं बता दे रहा हूँ कि ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिख जाने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद है यहाँ से बी चार्ल्स, मुझे कुछ खास चॉइसेस इनका लगा नहीं है। अब यहाँ से देखो एक बंदा है यहाँ पर ओलिवर डोविट्स एडवर्ड रॉबिन्सन, अगर ये बंदा खेलता हुआ दिख जाए तो आपके लिए सबसे बेस्ट पिक यही रहने वाला है, ठीक है। तो मैं अभी के लिए इसी के साथ जाऊँगा। बैटिंग भी थोड़ा कर लेता है रॉबिन्सन, तो इसे आप रोटेट करके चल सकते हो। उसके बाद बेन स्टोक्स खेलेगा तो आपके टीम में होने चाहिए, बट खेलने के चांसेस मुझे थोड़ा कम लग रहे हैं इनके। उसके बाद डी लॉरेंस के प्लेस पे आप यहाँ के लिए, यहाँ से अभी के लिए जो सोलंजो को लिख लो अपनी टीम में, और मैं यहाँ से मार्कुट के साथ चले जाऊँगा। और यहाँ से एक बॉलर और लेना है और आपको, तो यहाँ से आप यहाँ से चले जाओ बी चार्ल्स के साथ। तो ये अभी के लिए हमारी टीम हो गई है। एक प्लेयर और आपको लेना है दोस्तों, तो यहाँ से अगर आप चाहो तो इस लेविस के साथ जा सकते हो। और इस हिसाब से मेरी ये टीम क्रिएट हो रही है। देखो मैं पक्का चिन्ह चेंज करता हुआ दिखूंगा, हो सकता है आपको ग्यारह प्लेयर में से सात प्लेयर ना खेलता हुआ दिखे, ठीक है, because मुझे अभी तक प्लेइंग इलेवन मिला नहीं है। जो से जैसे ही मुझे मिलता है ना इनके प्लेइंग इलेवन वगैरह सारा कुछ, तो मैं आपको टेलीग्राम पे तो इन्फॉर्म कर ही दूंगा। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कैप्टन वाइस कैप्टन अगर बात करेंगे तो टॉस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा ये मैच कि टॉस जिस हिसाब से रहेगा उस हिसाब से हम लोग टीम वगैरह सेटअप करके चलने वाले हैं, ठीक है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन अगर इंग्लैंड पहले बैटिंग कर लेते है रूट को मैं कैप्टन करूंगा, और वाइस कैप्टन अगर मैं बोलूँ आपको तो देखो आप तो यहाँ से अगर चाहो वाइस कैप्टन की चॉइसेस में तो बेन स्टोक्स को भी कर सकते हो, जो कि आपके लिए बेस्ट चॉइस में रहेगा, या फिर बैट्स जॉनी बेस्टो को भी कर सकते हो, क्रिस वॉक्स को कर सकते हो, ओलिवर रॉबिन्सन को कर सकते हो। मैं अभी के लिए बेन स्टोक्स को करके चल रहा हूँ अगर ये बंदा खेलता है तो। तो ये सारा कुछ मैंने आपको समझा दिया है, I hope आप समझ गए होंगे। वीडियो अच्छे लग रहा होगा तो लाइक वगैरह कर देना। इन्वेस्टमेंट प्लान जब टॉस अपडेट आएगा, प्लेइंग इलेवन आएगा तो ही मैं आपको बताऊंगा कि इन्वेस्टमेंट कैसे करना है, ठीक है। तो चलो मिलते हैं हम लोगों ने इस वीडियो में नए मदर ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।